नमस्कार, पंचायत आज तक में आप सभी का स्वागत है। आपके साथ हूं मैं नेहा बाथम। पंचायत आज तक के इस मंच के जरिए आपने सुबह बनारस के भी दर्शन कर लिए और शाम बनारस का भी भव्य नजारा देख लिया। लेकिन तीन खास मेहमान हमारे साथ इस वक्त इस मंच पर मौजूद हैं, क्योंकि ये कहा जाता है जो क्षेत्रीय राजनीति है, जो क्षेत्रीय मुद्दे हैं, वो दरअसल देश के कई बार मुद्दों से अलग हो जाते हैं। इसीलिए हम कुछ क्षेत्रीय नेताओं को यहाँ पर लाए हैं। वैभव त्रिपाठी जी हमारे साथ कांग्रेस का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं, हमारे साथ मनोज यादव काका जी हैं जो कि समाजवादी पार्टी से हैं, हमारे साथ रविंद्र जायसवाल जी हैं जो कि यहाँ पर मंत्री हैं प्रदेश के। लेकिन सबसे पहले रविंद्र जी आपसे शुरुआत करते हैं, क्योंकि हाल ही में जो कॉरिडोर का उद्घाटन हुआ उसमें समावेश दिखाई दिया विकास और धर्म का। ये जो विकास और धर्म की दरअसल राजनीति है, इसमें बीजेपी के लिए इस वक्त क्या महत्वपूर्ण है? धर्म महत्वपूर्ण है, विकास महत्वपूर्ण है या दोनों?
नेहा जी, पहले तो धर्म अलग है, राजनीति अलग है, और मैं कह सकता हूं कि राजनीति में धर्म है, यानी जो राजनीति हो उतने पवित्र है, वो धार्मिकता हम मानते हैं कि उतने धार्मिकता से राजनीति करना चाहिए। विकास अलग है। पूरे विश्वनाथ मंदिर का जो धाम का विकास किया गया, यह वर्षों पहले होना चाहिए था। और जब अहिल्याबाई होलकर जी ने इसका बनाया था, कई सरकारें आई, देश के आजाद हुए पचहत्तर साल हो गया, उसके बावजूद इसका विकास नहीं हुआ था। तो विकास का अलग पार्ट हो गया और धर्म का धर्म का विकास या उसका होना चाहिए था वो किया गया। लेकिन जहां तक बात कर रही हैं दोनों का मिक्स होने का, तो धर्म राजनीति अलग अलग है। राजनीति में जरूर धर्म है।
और इसीलिए आरोप ये लग रहा है, समाजवादी पार्टी हो या फिर तमाम विपक्षी पार्टियां, कांग्रेस का प्रतिनिधित्व क्योंकि वैभव त्रिपाठी जी कर रहे हैं, उन्होंने कहा कि टाइमिंग बड़ा परफेक्ट है। आप टाइमिंग अगर देखा जाए तो चुनाव बेहद नजदीक है और ये जो पिक्चर परफेक्ट विकास का मॉडल बीजेपी लेकर आई है, ये दरअसल उनके एजेंडे को सूट करता है। और यही वजह है कि ये जो तमाम डेट्स रखी जा रही हैं, ये एक के बाद एक हर हफ्ते लगभग दो परियोजनाओं का शिलान्यास, उद्घाटन।
नहीं नेहा जी, मैं बता दूं कि दो हजार दो हजार दो हजार दो हजार चौदह से लेकर अब तक बनारस में छब्बीस हजार करोड़ रुपए विकास काम किए गए। वो छब्बीस हजार करोड़ चौदह में अलग, पंद्रह में अलग, सोलह में अलग, सत्रह में लगातार किए जा रहा है। कोई ऐसा महीना नहीं है जिस महीने में माननीय प्रधानमंत्री कुछ विकास का नया काम न कर रहे हों। बाकी लोग क्या कहते हैं उनका उनका विजन है, लेकिन हम लोगों ने पूर्वांचल का विकास जो अधूरा था, पिछड़ापन था, उसको विकसित किया गया।
हम्म लेकिन पूर्वांचल ही क्यों रविंद्र जी, क्योंकि और भी तो अलग अलग क्षेत्र हैं, पूरे उत्तर प्रदेश पर 403 सीटें साधनी है।
आ, मैं
अगर 403 सीटों के अलग अलग लोकेशन आप देख लें तो सभी को विकास की जरूरत है।
नेहा जी, यह पूर्वांचल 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 को बाकी विपक्ष के पार्टियों ने इसको माना अछूता, क्योंकि यह भोले की नगरी थी, माँ गंगा का नगरी था, विश्वनाथ जी का नगरी था, इसे यहाँ परहेज करते थे।
सिर्फ पूर्वांचल से ही क्यों लखनऊ की सीट तक पहुंचना चाहती है?
हर पार्टियों के अपने कुछ एजेंडा थे। माननीय अखिलेश जी का सैफई था, सैफई के आगे बढ़ नहीं पा रहे थे, तो इसको जो उपेक्षा हो रही थी, माननीय प्रधानमंत्री जब आए चौदह में, मैं उसमें विधायक था, तो यहाँ के मुख्यमंत्री से कहा है कि भाई हमको पूर्वांचल के विकास के लिए मैं फंड दे रहा हूँ, आप लेना चाहिए स्मार्ट सिटी का। और स्मार्ट सिटी के लिए इन्होंने दिया है, लेकिन यहाँ की सरकार ने कुछ किया नहीं। चौदह खाली गया, पंद्रह खाली गया, सोलह खाली गया। पूरे उत्तर प्रदेश के अंदर मात्र सोलह हजार बनाए गए थे शौचालय। और सरकार माननीय मोदी जी ने लगातार अखिलेश जी से कहा कि आपको हर घर में बनाना शौचालय, लेकिन यहाँ लिया नहीं गया। ये स्मार्ट सिटी डंप पड़ी थी। जब सत्रह में माननीय योगी जी आए, जिन्हें हम कह सकते हैं कि डबल इंजन सरकार हमारी बनी, तो आज पैंतालीस लाख हमारे पास आवास बना दिए गए। फिर हमने यहाँ पर दो करोड़ अठारह लाख परिवार में बना सका तो शौचालय बना दिया गया। शौचालय जो नहीं था, आज दो करोड़ अठारह लाख परिवार बना दिया गया है। यह रुकी थी, यानी कि सब सत्रह चौदह में जब माननीय मोदी जी काशी में आ गए थे तो काशी के विकास के लिए लगातार प्रयास कर रहे थे। तब उस समय तत्कालिक मुख्यमंत्री ने केंद्र सरकार, केंद्र सरकार के सभी योजनाओं पर अब सपोर्ट नहीं कर रहा था। आज मानी आज आज मानी आज मानी योगी जी आज माननीय योगी जी आ गए हैं।
सपोर्ट नहीं किया अखिलेश जी ने, कह रहे हैं सपोर्ट नहीं किया। जितने शौचालय हैं, जितने शिक्षा संस्थान हैं, सब मोदी जी के और योगी जी के कार्यकाल में, क्योंकि डबल इंजन की सरकार हो गई तब शुरू हो गए, और बाकी सारी परियोजनाओं पर जो है वो पूर्ण विराम लग चुका था, हमने उसको आगे बढ़ाया।
देखिए माननीय मंत्री जी, <clears throat> सरकार के सिर्फ चारण भाग करने के बजाय अगर जमीनी हकीकत का माननीय मंत्री जी सामना करें, हम आप जहां बैठे हैं और मां गंगा के ऊपर हम लोग बैठे हैं, और मैं समझता हूं कि मां गंगा का जो भाव है नेहा, वो मां गंगा का भाव समता का भाव है। कोई आए ये एक समान रूप से मां गंगा देखती होंगी, और मां गंगा के ऊपर बैठ के झूठ, चूंकि झूठ इन लोगों का जहां आप बैठी हैं इसी बनारस शहर में, और बनारस शहर में बनारस शहर के पंडित छन्नूलाल मिश्रा जी को कौन नहीं जानता होगा पूरी दुनिया में, और ठुमरी विधा के पूरी दुनिया में विश्व प्रसिद्ध व्यक्ति हैं। उनकी बेटी कोरोना काल में जब दवा और ऑक्सीजन के अभाव में, और छन्नूलाल मिश्रा जी स्वयं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के चुनाव के प्रस्तावक हैं, मरी हुई बेटी का मुंह देखने के लिए वो उन्हें पच्चीस हजार रुपया घूस देना पड़ता है। वो है। और आप जहां बैठी हैं यही बीएचयू बगल का संस्थान है, जिसको मालवीय जी ने अपने पराक्रम के से लोगों से चंदा लेकर के जिस संस्थान को दुनिया में सबसे बेहतर बनाया, आज वही संस्थान माननीय नरेंद्र मोदी जी के प्रधानमंत्री और उनके यहाँ के स्थानीय सांसद होते हुए भी वो संस्थान स्ट्रेचर के लिए तरस रहा, वहां मरीजों को स्ट्रेचर तक नहीं है। आप अखिलेश यादव जी के सरोकारों की बात करेंगे, हम लोग जहां बैठे हैं दाहिने तरफ बलुआ का पुल है, माननीय अखिलेश जी ने बनाया, लेफ्ट हैंड साइड बलुआ का पुल है, राइट तरफ आप, आप रामनगर का पुल देख लीजिए, उससे आगे जाइए तो आप देखिए चुनार का पुल देखिए। अखिलेश यादव जी का जो भाव था वो समता का भाव था, समावेशी विकास का भाव था। लेकिन नेहा दुखद ये है, दुखद ये है कि अखिलेश यादव जी जब इस देश में आप ये बात खड़ी करते हैं कि जातिगत जनगणना होनी चाहिए, अखिलेश यादव जी जब इस देश में ये सवाल खड़े करते हैं कि दलितों पिछड़ों का जो हक है वो लगातार, चाहे वो आईटी के संस्थानों में हो, चाहे सरकारी संस्थानों में हो, चाहे विश्वविद्यालयों में हो, उसको लगातार डिमोलिश किया जा रहा है, उनका अधिकार दे दिया जाए।
प्रवीण जी जवाब देना चाह रहे हैं, एक मिनट बात पूरी हो जाए।
और उनकी रैलियों में अब जब भारतीय जनता पार्टी लेखपाल लगा ले रही है, पुलिस लगा ले रही है, एक आदमी नहीं आ रहा। जब अखिलेश यादव जी के रैलियों में भावना सिर्फ व्यक्तियों का ही नहीं, आपसे कहूंगा कि भावनाओं का, उम्मीदों का और खुशियों की लहर रात के दो दो बजे तक पांच पांच लाख जुट रहे हैं।
नहीं, अगर जातिगत जनगणना की उन्हें इतनी परवाह होती तो अपने कार्यकाल के दौरान भी आवाज मुखर करते ना, अब इतनी ज्यादा क्यों उनकी परवाह हो गई अचानक से?
देखिए, आपकी बात बिल्कुल सही है। हमारी पार्टी ने उस समय भी जब यूपीए की सरकार थी, हमारी पार्टी ने जातिगत जनगणना की बात की थी। क्योंकि हमारा यह मानना है कि किसी वर्ग की, किसी स्थान की, जिनकी जब तक आपको संख्या नहीं पता चलेगी तब तक आप ये कैसे निर्धारित कर पाएंगे कि उनके लिए संसाधन की, उनके लिए व्यवस्थाओं की, उनके लिए किसी तरह की भी सुविधा की संख्या क्या हो सकती है। तो जातिगत जनगणना एक राष्ट्रीय मुद्दा है और हमारे पार्टी के नेता ने यह कहा, बहुत साधारण शब्दों में अखिलेश यादव ने कहा कि जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी हिस्सेदारी। ये बात अब भारतीय जनता पार्टी को चुभती है। वो जानते हैं कि उनका जो सामंती व्यवहार है, जो उनका सामंती व्यवहार है, अब वो प्रकट हो जाएगा।
नहीं, रवींद्र जी कह रहे हैं सैफई तक ही सीमित रह गया अखिलेश जी।
जो उन्होंने जो, जो उन्होंने पिछड़ों दलितों का अधिकार दबाए रखा है, अब वो जानते हैं कि अगर जातिगत जनगणना हो जाएगी तो उभर जाएगा। हमारी पार्टी ने, राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने कहा है कि उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी की सरकार बनते ही तीन महीने में उत्तर प्रदेश में जातिगत जनगणना संपन्न कराई जाएगी। अब अखिलेश यादव जी के प्रति जो लोगों का भाव है, जो लोगों की भीड़ है, जो लोगों का अपनापन है, वो वो देख के भारतीय जनता पार्टी बेचैन है।
ये, ये, ये काका जी, ये भीड़ तो हम देख रहे हैं, वो जो विजय रथ यात्रा चल रही है इस वक्त अखिलेश यादव की, मैं स्वयं उसमें गई थी, बहुत भीड़ आ रही है उसमें, उसमें राजभर जी के जो समर्थन, समर्थक हैं वो भी जुड़ रहे हैं, आपके जो समर्थक हैं, ये भीड़ वोटों में तब्दील होगी?
जी जी देखिए, हमेशा जो लोग होते हैं वही वोटर होते हैं। खास करके भारतीय जनता पार्टी को पूरे अच्छे से पता है और भीड़ वोट में तब्दील होगी। और आपको इस बड़े मंच के माध्यम से, चूंकि आपके मंच को हम लोग मानते हैं कि देश और दुनिया भर में देखा जा रहा, आपके मंच के माध्यम से करें कि समाजवादी पार्टी अब की बार 400 सीटें जीतने जा रही है और भारता, भारतीय जनता पार्टी का वही हाल होगा जो आपके चैनल ने एक दिन दिखाया गोरखपुर के इनके एक विधायक का, जिस तरह से लोगों ने स्वागत किया इनके ज...
देखिए फिर से 400 का राग शुरू हो गया। ये 400 वाली आपको लगता है समाजवादियों को एक ऐसी घुट्टी पिलाई, जो आता है वो 400, उससे नीचे ना ऊपर, एक कम ना एक ज्यादा, सिर्फ 400।
नेहा इन ने नेहा इनके जन विश्वास रैली में न जन है न विश्वास है, जनता है नहीं और विश्वास तो है पहले ही खो चुके हैं।
तो टीवी में जो इतनी भीड़ दिखती है वो कहां से आती है?
आज तो लोग आज तो लोग सवाल खड़े कर रहे हैं। उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती के नौजवान सवाल खड़े कर रहे हैं कि दलितों पिछड़ों का बाईस हजार हक आपने क्यों नहीं दिया?
मेरे एक सवाल का जवाब दे दीजिए,
लोग सवाल खड़े कर रहे हैं।
तस्वीरें तो झूठ नहीं बोलती है ना, तस्वीरें तो झूठ नहीं बोलती हैं।
जी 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 नहीं
जितनी भी अभी तक रैलियां हुई जो मोदी जी ने करी, योगी जी ने करी, उसमें जो जन समर्थन दिखाई दिया वो आपने भी देखा होगा टीवी पर।
नहीं, हम लोगों ने तो देखा कहीं जन समर्थन नहीं दिखाई दिया, खाली कुर्सियां जरूर देखी।
हाँ,
आपने ठीक कहा कि तस्वीरें झूठ नहीं बोलती हैं।
अच्छा,
जिस मां गंगा के धाम में हम लोग बैठे हुए हैं, इन्हीं माँ गंगा पे उतराती लाशें किसने नहीं देखी?
हम्म।
पूरे देश के किन लोगों ने नहीं देखा? कुव्यवस्था, दुर्व्यवस्था, ऑक्सीजन के अभाव में जब लोग मर रहे थे तो एक तानाशाह ये कह रहा था, मैं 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 नेहा, मैं खत्म कर रहा हूं।
मुजफ्फरनगर दंगे भी लोग नहीं भूले लेकिन।
लोग, एक तानाशाह मुख्यमंत्री ये कह रहा था, मरे हुए लोगों के परिवारों के प्रति आत्मीयता और संवेदनशीलता दिखाने के बजाय वो मुख्यमंत्री ये कह रहा था कि अगर आपने ये दिखा दिया कि ऑक्सीजन का अभाव है तो आप पर रासुका लग जाएगी।
जवाब भी ले लेते हैं ना, रवीन जी बोलना चाह रहे हैं, जवाब दीजिए।
देखिए, सपा के पास सिवाय जाति और समुदाय का है नहीं, केवल सपा में जाति और समुदाय के बात के उभार करके राजनीति करते हैं। हम गंगा बैठे हैं, गंगा के बीच
देश एक
एक सेकेंड, उन्होंने आपको बोलने दिया ना, उन्हें भी बोलने।
में है, नहीं, गंगा के बीच में बैठा हूं, ठीक हमारे पीछे रामनगर का पुल है जिसका शिलान्यास किए थे मुलायम सिंह जी, फिर उनके अखिलेश की बुआ आ गई, नहीं बन पाया, फिर अखिलेश आया, नहीं बन पाया, पिता शिलान्यास किए थे, बुआ आ गए, पूरा नहीं किया, फिर आया अखिलेश, पूरा नहीं किए, उसको माननीय योगी जी ने पूरा किया। रामनगर पुल सामने है, इसी गंगा पर है। मतलब अखिलेश मुलायम सिंह ने किया शिलान्यास, पूरा कार्यकाल खत्म हो गया, फिर अखिलेश की बुआ जी आ गई, पूरा नहीं, नहीं कर पाई, फिर अखिलेश आ गए, पूरा नहीं कर पाए, उसको माननीय योगी जी किया रामनगर का और चुनार के पुल को गंगा के बीच में। पॉइंट नंबर एक। पॉइंट नंबर दो कि यह जो अखिलेश यादव कभी निकले नहीं कोरोना काल में, केवल ट्वीट करते थे, हमारे यो, माननीय योगी जी हम सब कार्यकर्ताओं को लेकर के लगातार अनाज बांटने से लेकर के दवा बांटने किया। ये लोग तो वैक्सीन का विरोध कर रहे थे और ये कह रहे थे ये तो भाजपा का वैक्सीन है, इसको न लगाओ। शायद मृत्यु दर यूपी का और कम होता अगर अगर और सुनिए, अगर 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 यह वैक्सीन का विरोध नहीं किए होते तो शायद मृत्यु थोड़ा और कम हो जाता।
नहीं, ये भी उन्होंने कहा कि मोदी जी को अपनी तस्वीर लगाने की क्या जरूरत थी सर्टिफिकेट पर।
उत्तर प्रदेश के अंदर दिल्ली जहां सपोर्ट करते हैं, सर्वाधिक मृत्यु दर वहां था कोरोना में, सबसे कम कहीं था तो यूपी में था, माननीय योगी जी के एक्शन कारण से था। जहां तक विकास की बात कर रहे हैं तो ये लोग केवल सोते थे, ये सफाई में नृत्य कराते थे और माननीय योगी जी देव दीपावली मना रहे हैं अयोध्या में, ये अंतर है। ये सरकार इनकी बनती है तो अयोध्या में चलाते हैं गोली, और हम सरकार बनाते हैं तो अयोध्या में कराते हैं दीपोत्सव।
नहीं, अखिलेश जी तो यहाँ तक कहते हैं रवीन जी कि जो बाबा हैं, मतलब योगी जी से उनका अर्थ है।
नेहा, इनके कुछ सवालों का जवाब दे दूं मैं।
एक सेकंड, मैं मेरी एक सेकंड, एक सवाल, छोटा सा सवाल है। हाल ही में ये फोन टैपिंग का मामला उठा, उन्होंने कहा कि बाबा जी कोई काम पे ध्यान नहीं दे रहे हैं, सिर्फ मेरी बात बैठकर सुन रहे हैं।
आप योगी जी 16 घंटे 18 घंटे काम करते हैं, जब अखिलेश यादव सो के उठते हैं 12 बजे, तब तक महाराज जी सवेरे पूजा पाठ करने के बाद 2-4 जिले के दौरा कर आते हैं, तब अखिलेश बाबू निद्रा से उठते हैं।
बड़ी व्यक्तिगत जानकारी है आपको बेडरूम तक की।
ये तो अखबारों में छापा भाई, अखिलेश जी सवेरे 11 बजे मिलते नहीं, जनता से नहीं मिलते हैं, तो पता
चलिए इस पर नहीं
चिलम वाला कार्यक्रम कब चलता है?
लगता कि
चलिए अब काका जी, क्योंकि एक हाल ही में तस्वीर आई और सभी ने उस तस्वीर को देखा जिसमें मोहन भागवत और आपके सुप्रीमो मुलायम सिंह यादव एक साथ दिखाई दिए। तब कांग्रेस ने आप पर ये आरोप लगाया कि स से समाजवादी नहीं है ये, स से संघ है।
देखिए, हमारे नेता ने, राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने हमेशा कहा है कि जो भारतीय जनता पार्टी है वही कांग्रेस है। और हमारे जो आदर्श हैं डॉक्टर लोहिया, वो भी कहते थे कि डॉक्टर डॉक्टर लोहिया भी कहते थे कि कांग्रेस एक कपटी दक्षिणपंथी है।
ये तस्वीर का क्या माजरा था, समझ ही नहीं आया किसी को।
तो जो कमोबेश चरित्र भारतीय जनता पार्टी का है वही चरित्र कांग्रेस का है। बात रही आपके तस्वीर की, तो आप आपने हमारे मंच पे अभी भारतीय जनता पार्टी के मिनिस्टर को बैठाया।
वैभव जी, अरे जवाब तो दे, सुनने दीजिए,
बाबा विश्वनाथ की नगरी और माँ गंगा की गोद में मैं बाबा को नमन करते हुए आपको एक रिक्वेस्ट करूंगा कि दोनों लोगों का जवाब मुझे देना है और दोनों लोगों को दो बार समय मिल चुका है।
दीजिए।
माननीय मंत्री जी ने अभी कहा कि अभी शिलान्यास और विकास कार्य करके उद्घाटन करके गए हैं प्रधानमंत्री जी। अरे मंत्री जी, पहले ये बता दो कि उन किसानों का जिनका जमीन अधिग्रहण हुआ उनका भुगतान सरकार क्यों नहीं कर रही है? आप जो विकास और बाकी बातें कह रहे हैं ये सब झूठ है, जुमला है। आपके, आपके फाइलों में गांव का मौसम गुलाबी है, मगर साहेब और बाबा, साहेब और बाबा दोनों सुन लें, ये दोनों आंकड़े और वादे झूठे हैं, महज किताबी बातें हैं।
कॉरिडोर विकास नहीं है। वैभव जी, वैभव जी,
और मैं आपको बता दूं, आप जो साक्षात दिख रहा है, आप ये, ये कॉरिडोर, मैं आपको बता दूं, काशी विश्वनाथ मंदिर में मंदिरों को तोड़ के, विग्रहों को तोड़ के पूरे वास्तु को छत विछत किया गया।
तो साक्षात तो दिख रहा है ना, तो कॉरिडोर तो दिख रहा है ना सबको, पूर्वांचल एक्सप्रेसवे तो दिख रहा है। तो आप क्या चाहते थे वही पतली पतली गलियों से होकर जाते रहे,
अक्षय, अक्षय, अक्षय वट, अरे आस्था को आप पतली गलियों और वीआईपी रोडों और फाइव स्टारों से न तोड़िए।
तो धक्का खाते रहे, धक्के से पहुंच जाएं।
फाइव स्टार कल्चर देना है, देखना है तो हमको दिल्ली, बॉम्बे, गोवा है।
बात फाइव स्टार कल्चर की नहीं है, बात सुविधाओं की है, बेसिक।
सुन लीजिए, नहीं नहीं, अब इस बात पर क्या सुविधाएं हैं। वीआईपी फोर व्हीलर लेके गर्भगृह तक पहुंच जाएगा, लेकिन उसी टाइम पे गरीब आदमी लाइन में कल भी था, आज भी है और कल भी रहेगा।
हाँ, अच्छा, हम्म,
और जब वीआईपी वहां जाता है, गरीब आदमी लाइन में खड़ा होता है।
सब जा रहे हैं।
सुगम यात्रा के लिए गरीब बिल्कुल बिल्कुल भेदभाव है।
क्या यहाँ पे कोई भेदभाव है? रोज यहाँ पर गंगा आरती होती है।
आप घूम के देखिए, तीन सौ रुपए का टिकट कटता है सुगम यात्रा के लिए, सुगम दर्शन के लिए तीन सौ का टिकट है।
अरे उच्चतम नीच हर आदमी आता है गंगा दर्शन के लिए, गंगा आरती के लिए, इसमें कोई भेदभाव नहीं है।
गंगा दर्शन, गंगा दर्शन इन्होंने कोई, इन्होंने कोई गंगा जी गुजरात से लाके नहीं यहाँ स्थापित कर दिया है।
ये बात सबको पता है, ये बात व्याप्त है।
गंगा चिरकाल से है यहाँ, बाबा विश्वनाथ आज नहीं है।
नवीन जी, गंगा उल्टी बाहर है जो काशी में बहती है,
और मैं आपको बताता हूं, एक व्यक्ति, एक आतताई ने मंदिर तोड़ा, मस्जिद बनाया, और एक आतताई ने शिवलिंग, अक्षय वट, वेद व्यास पीठ, सरस्वती माता मंदिर, अन्नपूर्णा मंदिर, ये सब तोड़ के, तोड़ के होटल और गेस्ट हाउस बनाया।
मतलब आप कह रहे हैं सब पाखंड है।
पूरे कॉरिडोर में एक बटे चार हिस्सा विश्वनाथ न्यास के पास है और तीन बटे चार हिस्सा होटल के रूप में कारोबारी बड़े बड़े कारपोरेट के हाथ है।
हम्म,
पहला अलॉटमेंट नीरा राडिया को हुआ।
अब मैं इनकी बात का मैं आपकी चमक धमक और विकास, अरे वाड्रा जी को आज तक सात साल में आपने सिद्ध क्या किया?
तो वाड्रा जी पे भी तो केस चल रहा है,
सिर्फ आरोप झूठे, झूठ का, झूठ का सबसे बड़ा टेंडर, सबसे बड़ा एक्सपर्टीज भाजपा के लोगों के पास है।
तो, तो जांच चलती रहेगी।
आज तक कुछ हो नहीं पाया। मैं आपके इस चमक धमक की बात करूं, गंगा घाट पे चाइनीज लाइटें, चाइनीज लाइटें लगा देने से विकास नहीं होता, चाइनीज लाइटें लगा देने से विकास नहीं होता।
तो आपको अच्छा नहीं लग रहा है, सिर्फ चाइनीज लाइट लगी रवीन जी, सिर्फ चाइनीज लाइट लगी।
मैं आपको बता दूं, गांव का वो किसान, वो मजदूर ये बात पूछ रहा है कि आपकी उन चमक धमक में हमारा 200 लीटर का सरसों का।
आपको पता भी है कितने हजार करोड़ कॉरिडोर बनाने में खर्च हो गया? वो चाइनीज लाइट लगाने में खर्च हुआ।
आप ये बताओ कि कितने हजार करोड़ रुपए लगा के विश्वनाथ कॉरिडोर बना दिया, उससे उस गरीब के सरसों के तेल के रेट में क्या फर्क पड़ा?
हाँ,
उस गरीब किसान के आमदनी में क्या?
हम्म। पर्यटन को बढ़ावा नहीं मिलेगा, रोजगार नहीं बढ़ेगा।
अरे सुनिए, पर्यटन, ये बाबा की नगरी है, मोक्ष की नगरी, ये मोक्ष की नगरी है।
हाँ, अच्छा
ये पर्यटन स्थल बना के आपने सनातन पे कुठाराघात किया है। और मैं जिस बात पे जाना चाह रहा हूं, जय मैं, मैं जिस, बिल्कुल पर्यटन अलग है, पर्यटन सुनिए नेहा जी,
रवीन जी, दोनों अलग अलग हैं, पर्यटन अलग है, मोक्ष की नगरी अलग है। जो आ रहा है वो सिर्फ मोक्ष के भाव से आ रहा है।
नेहा जी
नेहा जी, एक बात आप कंप्लीट नहीं होने दीजिए।
ठीक है, करिए करिए।
सुनिए, आप इस बात को क्यों नहीं पूछती, इस मीडिया का भी उतना ही रोल है, क्यों नहीं पूछती कि 50 रुपए का पेट्रोल 100 रुपए में क्यों बेच रहे हैं? क्यों नहीं पूछती कि उस किसान का 2014 में जो एक क्विंटल गेहूं बेचता था और 3 बोरी डाई खरीदता था, आज 1300 रुपए की डाई बिक रही है। और गेहूं का किसान, किसान का गेहूं वही 1600 में है।
तो वापस हो गया ना किसान बिल, तो वापस तो ले लिया ना सरकार ने।
अरे उस बिल से मतलब नहीं है ये जो, अरे भैया डीजल, डीजल सबसे ज्यादा उपभोग किसान करता है।
दलहन तिलहन यही कह रहे हैं ना
सिंचाई, जुताई, जुताई 3 गुना हो गई, बिजली का बिल 3 गुना हो गया,
रवीन जी, डीजल के दाम बढ़ रहे हैं, सरसों का तेल बढ़ रहा है,
हो गया,
सिलेंडर का रेट 3 गुना हो गया।
महंगाई बढ़ रही है, रोजगार नहीं दे रहे हैं, यही विपक्ष के आरोप है।
अगर इनका चिल्लाना है बंद हो तो मैं बोलूं, बंद हो गया।
नहीं, हो गया, शांत हो गए।
नेहा जी, जिस, जिस पार्टी के नेता ने यह कहा हो कभी भविष्य में कि मैं दुर्भाग्य से हिंदू हो गया, यह इंदिरा जी के पिताजी ने कहा था।
भाई ऐसा है, ये व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी, ये व्हाट्सएप
और जब उन्होंने कहा था कि मैं दुर्भाग्य से हिंदू, सुनिए,
इतिहास में मत जाइए,
यूनिवर्सिटी का ज्ञान नहीं चलेगा।
सुन, जब, जब
इन बातों
जो डायरेक्ट आरोप लगा रहे
मैं दुर्भाग्य से
से नहीं,
हो
हिंदू हो गया हूं तो विश्वनाथ मंदिर कभी गए नहीं, कभी जवाहरलाल नेहरू जी इंदिरा जी गए नहीं।
सत्ता की जिम्मेदारी गरीब मजदूर उन मजलूमों की आवाज को बुलंद करना है।
और तब यह विकास, ये लोग केवल चलते हैं पादरी से। जिन पार्टी के राजनीति हो रही पादरियों से, वह शंकराचार्य को मंदिर में देख नहीं पा रहे हैं।
इनके पास विकास की कोई बात नहीं है, ना ये विकास पे फिट बैठते हैं, ना सनातन पे फिट
जो पादरी के माध्यम
एक
बैठते हैं।
से, जो इटली के, जो इटली के पादरी से चल रहे हैं, संचालित हो रहे हैं, वह शंकराचार्य कहाँ देख पाएंगे।
एक करके ना, फिर ना आपकी आवाज पहुंचेगी ना इनकी।
पॉइंट नंबर एक, जो, जो जब जाते हैं केरला के अंदर, मैं जाता हूँ, जो, जो जाता है केरला, जो जाता है केरला के अंदर यह कहता हो कि मैं तो चर्च में आता हूँ, मंदिर जाता नहीं हूँ, वह बात
आप इतिहास में मत जाइए, दो चीजों पे जाओ। नहीं नहीं, पॉइंट नंबर एक रवीन जी, नहीं, ए, आप मेरी बात सुनिए, आपको अपनी बात रखनी है,
तीस, तीस सेकेंड, तीस सेकेंड,
करेगा। पॉइंट नंबर दो, पॉइंट नंबर दो, आज, आज के रैली
आप सिर्फ बेरोजगारी पे बात करिए और महंगाई पर।
तीस सेकेंड, तीस सेकेंड।
में, आज के रैली में दो लाख किसान इकट्ठा थे।
यह मिसगाइड कर रहे हैं कि दो लाख किसान थे मोदी जी के कार्यक्रम में जो धन्यवाद दे रहे थे कि आपने यहाँ पर अमूल का प्लांट लिया करके विकास काम किया। यह मिसगाइड आज के आज में दो लाख लोग थे।
पिचानवे किसान धरने पर हैं, सबको
तीसरी बात कि जिन लोगों की जमानतें जब्त हो गई है, ये लोकसभा के चुनाव में कहते थे हम पचास के ऊपर केवल यूपी में एक सीट पाए सिंगल, बाकी इनके नेता राहुल गांधी भी यहाँ से हार गए।
ये किताबी बातों पे बात कर रहे हैं।
जहां तक हमारे दूसरे मित्र की बात है, यह भी कह रहे थे विधानसभा के अंदर कि हम दोबारा सत्ता में आ रहे हैं।
तो ये बात भी तो सच है ना, अगर यहाँ से जीत के लिए आश्वस्त होते तो वायनाड नहीं जाना पड़ता ना।
उसके बाद दोनों मिलकर दोनों दोनों मिलकर कहीं लड़ते हैं लोकसभा में, कहीं विधानसभा में, कहीं बुआ लड़ती हैं, कहीं
मैं जवाब दे दूं, मैं जवाब दूं, मैं जवाब दूं,
अच्छा चलिए
राहुल अकेले लड़ते हैं।
मैं
एक छोटी सी बात का
यह दोनों
जवाब दूं,
जवाब रवीन जी,
लड़ने, ये दोनों
मैं जवाब दूं।
एक मिनट एक मिनट।
लड़, ये दोनों साथ मिलने के बाद भी दगे हुए कारतूस निकल जाते हैं, किसी काम के नहीं होते।
अच्छा, उत्तर प्रदेश में कांग्रेस की कितनी सीटें आ रही हैं?
उत्तर प्रदेश में कांग्रेस बदलाव चाहती है, बदलाव लाएगी। मैं आपको बता दूं, ये दोनों पार्टियां जाति धर्म रंग बिरंगे लाल काले हिंदू मुस्लिम दलित यादव पिछड़ा ओबीसी ब्राह्मण इसी पे खेल रहे नहीं।
दो महीने पहले तो आप जागे हैं, सब आपको ही वोट करने वाला है। हाँ
हमारी नेता प्रियंका गांधी ने एक नई लकीर खींच दी है, मजबूर है ये विधवा।
वैभव जी, थोड़ा लेट नहीं हो गया प्रियंका को लाने में?
नहीं नहीं, कोई लेट नहीं हुआ।
अच्छा,
और मैं आपको बता दूं, एक नई लकीर खींच दी है, हर जात इसे बड़ी कि महिलाओं को हम आगे बढ़ाएंगे, चालीस परसेंट टिकट देंगे। एक नई लाइन है, वो हर जाति में महिला है, ब्राह्मण दलित मुस्लिम सिख जैनी पारसी सब एक जगह महिला है। और महिलाओं में इस बात को लेके बहुत जोश है और सारी जनता ये बात कह रही है कि ये सरकार बदलनी है। आप चाहे कुछ भी कह लीजिए, इनके दावे खोखले हैं।
तो अंडर करंट है मतलब आप कह रहे हैं।
जब बिल्कुल अंडर करंट है, जो लोग ये चमक धमक इनकी पचास करोड़ की एक रैली, मोदी जी की एक रैली पचास करोड़ की होती है, जब उस रैली को देखते हैं तो गांव वाले कहते हैं कि हमारा दो सौ रुपए का सरसों का तेल, अगर ये रैलियां नहीं होती।
अच्छा, हंस रहे हैं देखिए। हाँ, तो फिर पश्चिम बंगाल में भी रैली कर लेते, आपकी सीटें आ जाती, वहां तो कोई गया ही नहीं, ना राहुल जी गए ना प्रियंका जी गई।
भाई बात पश्चिम बंगाल में तो पूरी पूरी सरकार हार गई, आपने उस पर कोई बात नहीं।
अरे तो आप पे भी तो सवाल पूछेंगे ना, रैली से ही फर्क पड़ता तो आप भी चले जाते वहां।
आप, आप सवाल, आप सवाल पूछ सकते हैं, आपका अधिकार है, लेकिन सत्ता के प्रवक्ता की तरह ना पूछिए।
हाँ, हम किसी के प्रवक्ता नहीं, हम तो इनसे भी कर रहे हैं, इनसे भी कर रहे हैं।
बिल्कुल मैं आपको कह रहा हूं कि ये लाल टोपी काली टोपी की बात क्यों कह रहे हैं, ये हिंदू मुस्लिम की बात क्यों कह रहे हैं, ये क्यों नहीं युवा की बात कर रहे हैं, क्यों बेरोजगार की बात?
मनोज जी, युवा की बात क्यों नहीं कर रहे हैं?
पेपर लीक होता है, योगी जी का बुलडोजर कहां है?
आपकी टोपी पे सवाल उठा रहे हैं।
देखिए <clears throat> बहुत वाजिब सवाल है और मुझे, मुझे
ये नहीं, अब्बा जान और ये जो जिन्ना की एंट्री हो जाती है ना, इससे सभी मुश्किल खड़ी हो जाती है। नहीं होता तो फिर नहीं होते उंगलियां।
नहीं, मुझे, मुझे खुशी है नेहा कि आपने सवाल खड़े किए बेरोजगारी का, और सीएमआईई का <clears throat> की रिपोर्ट है। सीएमआईई जो है, मैं समझता हूं कि किसी विपक्ष की संस्था नहीं है।
Central for monitoring India economy ने कहा कि इस देश में 45 वर्ष में सबसे ज्यादा बेरोजगारी है। माननीय मंत्री जी को अपना संकल्प पत्र 2017 पढ़ना चाहिए, अगर मैं झूठ रहूं पढ़ लेना चाहिए। उसमें भारतीय जनता पार्टी ने उत्तर प्रदेश में 70 लाख रोजगार की बात की। भारतीय जनता पार्टी ने जब उत्तर प्रदेश अधीनस्थ कर्मचारी चयन आयोग से एक व्यक्ति को रोजगार देते हुए दिखाया, आपके भी चैनल ने जब रेकी किया तो योगी आदित्यनाथ जी जो सरकार के मुखिया हैं, उनके चैनल, उनके ट्विटर के माध्यम से जिस, जिस एक युवा के नौकरी देने की बात की गई, जब उसको, उसकी लोगों ने तहकीकात किया तो नेपाल भागता हुआ है। तो लोग सवाल खड़े कर रहे हैं कि अब तो डीजल पेट्रोल दो सौ के पार है, अब अच्छे दिन किधर हैं। जो सरकार और जो माननीय मोदी जी ये कहते थे कि रुपया जब गिरता है, जब रुपए का क्रय मूल्य गिरता है तो पूरी देश की इज्जत गिरती है, अर्थव्यवस्था गिरती है। आज रुपया कहाँ है? रुपया आज 75 के पार है और आज देश की संस्थान क्या है? हम आपसे ये पूछना चाहते हैं कि ऐसा क्या था कि आपने मुख्य विपक्ष के लोगों का तो फोन टेप करा रहे हैं, विपक्ष के लोगों के घरों पे छापा मार रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, आप शुचिता का परिचय दें, लेकिन आपने, आपने पीएम केयर फंड का हिसाब देने से मना कर दिया। आपने जिस व्यक्ति के, इस, इस देश के गृह मंत्री के सुपुत्र
रवीन जी
नेहा जी, जब जब
की, मैं खत्म कर रहा हूं,
सेकेंड,
आतंकवादियों पर कार्रवाई
आप, आप खत्म कर रहा हूं, सुन तो
ठीक है, दस
होता है तब तक।
लीजिए, सुन तो लीजिए, सुन लीजिए।
सेकेंड दे दीजिए। हम्म।
देश के गृह मंत्री के बेटे की संपत्ति जैसा कि एक साल में सोलह हजार गुना उस दौर में बढ़ती है जब देश की जीडीपी अंतर नी, नीचे गिरती है।
वही टेप पे आप लोग अटके रहते हैं, वही एक ही टेप है।
नहीं, एक क्या देश की अर्थव्यवस्था गिरी नहीं है?
अर्थव्यवस्था गिर रही तो उसमें आप आंदोलन करिए ना, सड़क पर आइए, महँगाई का मुद्दा उठाइए।
हम किस, हम कहाँ खड़े हैं? हम कहाँ खड़े हैं?
आप लोग तो कांग्रेस सहित अजय मिश्रा
हम महँगाई का मुद्दा नहीं उठा रहे, महँगाई
देखिए देखिए ऐसा है,
टेनी की
का मुद्दा नहीं उठा रहे।
सड़क पे उतर जाने से बात नहीं है।
अब नरेंद्र, अब मोदी जी ये बताएँ, सरकार ये बत,
सरकार की नैतिक जिम्मेदारी है अर्थव्यवस्था को संभालना, सरकार, सरकार की नैतिक जिम्मेदारी है गरीबों की दुश्वारियों को दूर करना, सरकार की नैतिक जिम्मेदारी है बेरोजगारों को रोजगार देना।
सरकार
दो करोड़ रोजगार पंद्रह लाख रुपए का वादा करने वाले प्रधानमंत्री कहां गायब हो जाते हैं रोजगार के मुद्दे पे?
नेहा जी, मेरा उत्तर सुन लीजिए भाई।
पूरे आज तक के इतिहास में प्रधानमंत्री जी, आज तक के इतिहास में प्रधानमंत्री जितने भी हुए कम से कम एक प्रेस कॉन्फ्रेंस साल में जरूर करते हैं, और कईयों ने तो कई हर महीने करते थे। लेकिन शुक्र है मंत्री जी टेलीप्रॉम्प्टर वाले नहीं हैं, लेकिन प्रधानमंत्री जी टेलीप्रॉम्प्टर पे बोल सकते हैं। योगी जी पढ़ के मंत्र नहीं पढ़ पाएँगे देख के।
नहीं तो आ, आप भी करिए ना, रोका किसने?
लेकिन लेकिन क्यों नहीं नहीं क्यों वो आप भी करिए, क्या मतलब?
आप भी करिए, उसमें गलती क्या है?
प्रधानमंत्री की नैतिक जिम्मेदारी, बिल्कुल प्रधानमंत्री की जिम्मेदारी है कि जनता के सवालों से रूबरू हों, लेकिन क्यों भागते हैं? एक बार इंटरव्यू दिया वो भी आम कैसे खाते हैं?
वैभव जी, इस समय आपके जो सांसद हैं, जितने भी माननीय कांग्रेसी सांसद हैं, दो मुद्दों पर पूरी तरह से मुखर हो गए हैं। अजय मिश्रा टेनी की बर्खास्तगी और दूसरा जो सांसदों का निलंबन का मामला है, दो मामले मुखर तौर पर। अगर आपको इतना ही प्रॉब्लम है बेरोजगारी के मुद्दे से, महंगाई, उस पर करिए ना धरना, उस पर बैठिए गांधी मूर्ति के सामने।
बेरोजगारी और किसानों के मुद्दे पे ही जितनी रैलियां हो रही हैं उसमें खुद भीड़ आ रही है। इनकी भीड़ मैं बता दूं, आपने जो कहा टीवी पे जो चित्र है वो गलत नहीं है। इनकी भीड़ ऐसी है कि आवास वालों को सूची बनाओ, आंगनबाड़ी वालों को सूची बनाओ, आशा, इनको जबरदस्ती
रविंद्र जी
नेहा जी, नेहा हो
कर्मचारियों की ड्यूटी लगाई
चलिए अब जवाब भी
गया।
जाती है।
सुनिए ना।
यही आजमगढ़ में 40 लाख रुपए पीडब्ल्यूडी का ट्रांसफर कर दिया।
अरे आवाज ऊंची कर देते हैं सर आप, जवाब लेने दे दें।
नेहा नेहा जी नेहा जी, संकट मोचन मंदिर के अंदर बम ब्लास्ट हुआ, ब्लास्ट हुआ था वाराणसी कैंट स्टेशन पर, और तब अखिलेश जी ने अपनी सरकार में उन आतंकवादियों को क्षमा कर रहे थे जिसका हम लोगों ने विरोध किया। आतंकवादी आतंकवादी होता है, इन दोनों का।
गलत तरह की बयानबाजी नहीं करिए। अखिलेश यादव जी ने आपको गृह मंत्रालय की रिपोर्ट पढ़नी चाहिए, आपको गृह मंत्रालय की रिपोर्ट पढ़नी चाहिए।
और जब जब योगी जी इन गुंडों पर, अपराधियों पर, आतंकवादियों पर कार्रवाई कर रहे हैं, तो अखिलेश यादव के सपा के लोगों के पेट में दर्द होता है कि क्यों कार्रवाई कर रहे हैं, क्यों कार्रवाई कर रहे हैं।
गृह मंत्रालय की रिपोर्ट है कि सबसे ज्यादा चरमपंथी घटनाएं मोदी सरकार में हुई है।
जब जब
कहते हैं बुलडोजर संस्कृति है
आपने आपने
जब और जब
आपकी,
पुलवामा के शहीदों पर, आप नेहा जहां बैठी हैं, जहां हम लोग
जब अपराधियों इनके कार्यकाल में अपराधियों का बिल्डिंग बनता है और जब योगी जी गिराते हैं तो दर्द इनको
कह रहे हैं आप
जहां हम लोग
होता है।
बुलडोजर
बैठे हैं,
इनकम टैक्स, इनकम
संस्कृति लेके आते,
इसी शहर में, इस इसी
टैक्स का रेट मारता है,
बुलडोजर टेनी पे नहीं
शहर में,
इनको दर्द होती है।
चलता है,
यानी पूरे में,
इसी
बुलडोजर टेनी पे नहीं
पूरे में
शहर में,
चलता है।
आतंकवादियों, अपराधियों को,
तो मांग पूरी कर दीजिए ना।
अरे सुनिए
अजय मिश्रा टेनी
आतंकवादी
इसी शहर में, इस
को बर्खास्त करके
नहीं सुनिए, उस समय
शहर के सबसे बड़े गुंडा को
खत्म कर दीजिए मामला।
पहली बार हुआ है कि भारत सरकार गृह राज्य मंत्री हो, उसका बेटा जेल में हो, पुलिस जांच कर रही है, पुलिस जांच कर
इनके जैसे मिनिस्टर खाना भेजवाते हैं। इसी शहर में,
जांच की
रही है,
इसी शहर में
रिपोर्ट
भैया, अरे ये गलत बात है।
जा, पुलिस, पुलिस जांच कर रही है, बेटा उनका जांच हुआ।
पहली बार ऐसा हुआ है कि जिसका
कब हुआ है?
बोलेंगे,
बेटा अपराध में जेल में हो और बाप मंत्री बना बैठा है।
कब इनके हुआ? इनके मंत्री कोई रहा हो जिसका बेटा जेल गया हो? गायत्री प्रजापति थे,
अभी साबित नहीं
शर्म आनी चाहिए।
गायत्री प्रजापति थे, आरोपित थे, लेकिन जेल नहीं गए।
हुआ ना सर आरोप,
अजय मिश्रा टेनी
इस,
एसआईटी की
क्या है?
इस
रिपोर्ट आनी है अभी।
अजय
कार्यकाल में, इस कार्यकाल
एसआईटी
मिश्रा टेनी कौन
में
ने कहा
है?
अगर कोई
है कि ये
चिन्मयानंद कौन है?
जेल जा रहा है, जेल जा रहा है, जांच कर रही है स्वतंत्र,
सुनियोजित था।
हम्म
अजय मिश्रा टेनी को बताइए, चिन्मयानंद कौन है?
और जांच कर रही है, बेटा जेल गया उनका, और जांच
हम्म
सेंगर कौन है?
करने पर न्यायपालिका काम करेगी, लेकिन बिना वजह का
हम्म
योगी जी की
अरे अजय मिश्रा
ये तो,
दोषी साबित हो गए तो
सरकार में
ये तो हाँ बिल्कुल
हट जाएंगे।
अरे
हाँ हट जाएंगे।
बिल्कुल, अगर दोषी, दोषी सिद्ध होंगे तो जेल में ही रहेंगे, पॉइंट नंबर एक।
दो साल एक बलात्कार
और सरकारी
अजय मिश्रा टेनी के हैं।
पीड़िता के ऊपर
वकील भी पूरी तरह से विरोध भी करेगा, उनके बेल कर रहा है। किन क्या हुआ था,
सुनियोजित साजिश थी ये लगा।
सुनियोजित साजिश थी और बेटा जेल में है और बाप गृह मंत्रालय चला रहा है।
किन क्या, किन क्या हो रहा? मैं कह रहा हूं इनके यहां तो, इनके यहां तो जिन्होंने, जिन्होंने, जिन्होंने राजीव गांधी की हत्या किया था आतंकवादी, उसको सोनिया गांधी ने क्षमा दान दिया था।
मंत्री जी आपको एडीआर की रिपोर्ट पढ़नी चाहिए। मंत्री जी आपको एडीआर की रिपोर्ट पढ़नी चाहिए।
अरे क्षमा तो उनको चाहिए, आप क्षमा के उस
यानी जिन्होंने, जिन्होंने राजीव गांधी की, जिन्होंने राजीव गांधी ने
अरे एक एक करके बोलिए ना,
भाव को नहीं समझ पाते।
दान, जिन, जो राजीव गांधी की हत्या में मुलजिम थे, सोनिया गांधी ने पादरी के कहने पर उनके जा, उनको, उनको, उनको जीवन दान देने की बात करती है, उधर
आप फिर इतिहास में चले गए। अभी जो करंट मुद्दे हैं ना उन पर बोलिए ना।
करंट मुद्दे इन्होंने शौचालय गिराया।
ही दान करते हैं आतंकवादियों को। ये कहते हैं कि आतंकवादियों को क्षमा दान करना चाहिए।
मैं आप आज तक के मंच से ये बात
और जब मुख्यमंत्री
वैभव जी कह रहे हैं कुछ।
कहना चाहता हूं, मंत्री महोदय जरा एक सेकेंड, नहीं नहीं सुनिए, देखिए नैतिकता का प्रश्न है।
योगी नाथ जी इन आतंकवादियों पर, अपराधियों पर कार्रवाई कर रहे हैं तो इनके पेट में दर्द हो रहा है, क्यों कार्रवाई कर रहे हैं, क्यों कार्रवाई कर रहे हैं, क्यों कार्रवाई कर रहे हैं? अरे दर्द क्यों हो रहा है?
मैं आपको चैलेंज करता हूं, स्वच्छ भारत मिशन में जितने शौचालय बने हैं, क्या मुख्यमंत्री जी और प्रधानमंत्री जी इतनी जहमत उठाएंगे कि उसकी जांच करा लें।
ये तो आपके कार्यकाल में क्यों नहीं कार्रवाई किया गया? यह लोग वह लोग हैं जब गांव की महिलाएं सड़क के किनारे शौच करती थी तो कुछ किया नहीं।
सबसे बड़ा भ्रष्टाचार अगर आज सीएजी से जांच कराया जाए तो भारत के इतिहास का सबसे बड़ा भ्रष्टाचार है।
अब आज देश के प्रधानमंत्री माननीय मोदी जी ने उनके लिए दो लाख दो करोड़ बनवा दिया है तो उनको दर्द हो रहा है।
आप इतने ही सक्षम थे वैभव जी, और आपको और आपकी पार्टी।
ये चाहते हैं गांव की महिलाएं शौच करें सड़क किनारे,
हम्म,
बिल्कुल नहीं चाहते हैं,
और जब माननीय मोदी जी माननीय योगी जी ने बनवा दिया तो
नहीं, गलत बात
बिल्कुल नहीं चाहते हैं।
दर्द हो रहा है इनको,
मत करिए,
एक आदमी को चार बार शौचालय अलॉटमेंट होता है और चार बार बेसलाइन बदली
नहीं नहीं गलत बात मत करिए। मैं आपसे सिर्फ ये कह रही हूँ कि
माननीय मंत्री जी को
जाती है।
क्या कांग्रेस में इतना आत्मविश्वास है कि, कि किसी भी क्षेत्रीय दल से गठबंधन तक नहीं किया, अपने दम पे आप चुनाव लड़े
माननीय माननीय
बिल्कुल बिल्कुल
हैं?
क्योंकि एक बार कर चुके हैं अखिलेश साथ में, एक बार किया
बिल्कुल
अब की
साथ
ऐसा है, ऐसा है।
बार तो
में अखिलेश के,
कांग्रेस में कांग्रेस,
आपने साथ ही छोड़ दिया।
एक बार किया साथ में अखिलेश के, तब कुछ नहीं कर पाए।
उन्हें
मुझे आपका
अखिलेश जी ने किया
जवाब दे मेरा
संरक्षण चाहिए मंत्री जी।
था साथ में बुआ
प्रश्न उनसे है
सत्ता का देखिए, सत्ता सत्ता को थोड़ा सा सवाल सुनना
के साथ में कुछ नहीं कर पाए।
तो वो दूध का जला छाछ भी फूक फूक कर पी रहा है।
चाहिए। मैं आपको बता दूं, देखिए कांग्रेस कांग्रेस सीधी बात करती है। कांग्रेस ने छत्तीसगढ़ में लगभग पच्चीस सौ रुपया क्विंटल एमएसपी का है।
हम्म, अच्छा,
एमएसपी में इन्होंने, इनके माननीय प्रधानमंत्री जी ने कहा कि नहीं आप नहीं दे सकते, वहां पर एकड़ नौ हजार रुपए छत्तीसगढ़ सरकार देती है, लगभग पच्चीस सौ रुपया क्विंटल धान वहां बिकता है। कांग्रेस पार्टी की घोषणा है, मैं हमने वादे नहीं किए इनकी तरह दो करोड़ पंद्रह लाख ये वादे थे, बाद में जुमले बन गए।
चलिए, वहां आपकी सरकार है, मान लिया आपकी बात। हाँ,
हमारे नहीं, हमारे संकल्प हैं, हमारी प्रतिज्ञाएं हैं, हम उसको पूरा करेंगे। महिलाओं को आगे बढ़ाने के लिए काहे नहीं प्रधानमंत्री महिला सशक्तिकरण बिल को आगे ले आते हैं? किस लिए Aadhaar voter link, voter ID link होता है?
तभी कांग्रेस का वर्चस्व, तभी कांग्रेस का वर्चस्व अलग अलग राज्यों में खत्म होता जा रहा है, धीरे धीरे सिमटती जा रही कांग्रेस।
अब बिना कानून, अरे पहली बार ऐसा
क्यों, क्या वजह है बताइए, आप खुद ही बताइए।
कांग्रेस सिमटती जा रही। सुनिए एक चीज और जान लीजिए, अंग्रेज ये बात कांग्रेस मुक्त अंग्रेज सोचते थे और अंग्रेज निपट गए। यही चीज भाजपा का भी होने वाला है, भाजपा
नेहा जी बनारस में,
यही तो दूसरी पार्टियां कह रही हैं कि कांग्रेस
भी खत्म हो जाएगी।
नेहा जी बनारस में इनकी
निपट गई है, वो तो शून्य सीटें
भाजपा,
जमानतें जब्त हुई, सब सारी
दे रहे हैं आपको उत्तर
सुनिए सुनिए,
इनकी जमानतें जब्त हुई है लोकसभा विधानसभा के अंदर,
प्रदेश,
ऐसा है इस बनारस की बात, इस बनारस की बात, इस जो चमक धमक को आप देख रही हैं, बनारस की गलियों को जाके देखिए,
जमानतें जब्त हुई है बनारस में।
आपकी देन है।
जहां माननीय मंत्री जी रहते हैं, इनकी सड़क को देख लीजिए, इनके पीछे खोजवा देख लीजिए, इनके पीछे बजरडीहा देख
हमको हमको
आपकी सड़क में क्या
लीजिए,
हमको हमको
दिक्कत है?
इनके माननीय विधायक कैंट, उनके उनके शिवपुरवा देख लीजिए।
लगता है हमारे मित्र को, हमारे मित्र के आंखों में मोतियाबिंद हो गया है, इनको दिखाई पड़ता नहीं है। मैं इनको देता हूँ चश्मा, चश्मा मैं
नहीं नहीं, विधायक
चश्मा दे दीजिए गिफ्ट।
देता हूँ उनको, देख के आएंगे।
विधायक जी, विधायक जी को नहीं दिखता, विधायक जी इसी वजह
यह हमारे जहाँ मोहल्ले की बात है, शहर की बात है,
अरे
से अपने
अगर विकास अगर विकास नहीं दिख रहा है तो इनके आंखों में चश्मा
जवाब दे रहे हैं ना, जवाब दे रहे हैं, सुन लीजिए।
विधायक जी जी बिल्कुल चश्मा आपका
लगाना पड़ेगा, मैं दे दूंगा।
नहीं कह रहे हैं आपकी अपनी सड़क का विकास
हम स्वीकार करेंगे।
मैं
नहीं हुआ।
विधायक जी, अरे सुनिए सुनिए, नहीं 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 नहीं, नेहा जी सुनिए, नेहा जी सुनिए, कैंट विधानसभा में मंत्री जी रहते हैं।
कह तो रहा हूं कि इनको मोतियाबिंद हुआ, चलिए दिखाइए आप, आपके चैनल चले कल पर देखता है पूरा।
हम्म,
कैंट विधानसभा में पिछले बत्तीस साल तीस साल से इन्हीं के एक ही परिवार के विधायक हैं।
मंत्री जी अपना क्षेत्र छोड़ के दूसरे क्षेत्र में है।
नहीं, उन्होंने सरकारी आवास नहीं लिया, ये बात उन्होंने बताई।
देखिए, ऐसा है, बातें अपनी जगह हैं, ऐसे बहुत सारे लोग हुए हैं। मैं आपको एक उदाहरण बता दूं, माननीय मोदी जी पहली बार संसद पहुंचे तो मत्था टेका, लेकिन हमारा छत्तीसगढ़ का एक सांसद पूर्व में जब वो उस क्षेत्र से, आदिवासी क्षेत्र से आते थे, जब पहली बार संसद गए तो उन्होंने मत्था टेका, तो यही जनसंघ के लोग कहते थे कि अरे जाहिल है। मसला ये है, देखिए एक चीज को दो तरीके से मत परिभाषित करिए। दूसरे चीज मैं मंत्री जी से पूछना चाहता हूं कि क्या शिवपुरवा में सीवर नहीं ओवरफ्लो हो रहा है? कमच्छा में नहीं हो रहा है? गलियों में इतना कीचड़ है, इतनी गंदगी है, आप इस चमक धमक घाट के अलावा पूरे शहर में जाइए।
तो ये तो समाजवादियों की भी देन हो सकती है ना, सत्रह से पहले तो यही थे।
बिल्कुल मैं वही तो कह रहा हूं, देश का प्रधानमंत्री, देश का प्रधानमंत्री भाजपा का, सांसद भाजपा का,
हाँ,
नेहा
विधायक भाजपा का, सरकार भाजपा की, नगर
नेहा इस इस
तो सारे कीचड़ इधर क्यों फेंक रहे हैं, उधर भी थोड़ा।
निगम में, अरे नगर नगर निगम नगर निगम में सत्ता जब से भाजपा की, जब से नगर निगम बना है भाजपा की सत्ता है।
नेहा नेहा
नगर निगम गलियों का जिम्मा किसका है?
नेहा इस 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 बनारस इस बनारस शहर को ये जिस माँ गंगा की सहायक नदी है वरुणा नदी, वरुणा कॉरिडोर बनाने का काम भी समाजवादी पार्टी ने किया।
सड़कों का जिम्मा किसका है?
यहाँ तारों को अंडर अंडरग्राउंड करने का काम समाजवादी पार्टी ने किया। जो हमारे पुरखों का, लोहिया का, चाहे भगत सिंह का, चाहे पूज्य गांधी का जो सपना था ग्राम स्वराज का, उस ग्राम स्वराज को भी कामधेनु योजना, लोहिया ग्राम आवास योजना, जनेश्वर मिश्र योजना, उस ग्राम स्वराज भी कैसे समृद्ध हो और ये मां गंगा तभी शुद्ध हो पाएंगी जब इनकी सहायक नदियां शुद्ध हो पाएंगी। आप, मैं बता रहा हूं आपको, प्रोफेसर जीडी जीडी आनंद को कौन नहीं जानता, सदानंद स्वामी को कौन नहीं जानता। 2018 में वो 121 दिन अनशन कर करके वो सबसे बड़े मां गंगा के विद्वान थे, वो जानते थे, पर्यावरणविद थे कि कैसे मां गंगा अविरल और निर्मल रह सकती है। उनसे भारतीय जनता पार्टी वो अनशन करते करते मर गए।
रवीन जी, सहायक नदियों की क्योंकि उन्होंने बात उठाई तो मुझे याद आ गया
अनशन सुन लीजिए
वरुणा
गोमती रिवर फ्रंट।
नेहा, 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 मैं खत्म कर।
कॉरिडोर में जांच में अखिलेश यादव भ्रष्टाचार में फंस गए।
अरे आप, आप क्यों नहीं भ्रष्टाचार उजागर कर
नहीं नहीं,
आप भ्रष्टाचार में फंस गए, गोमती गोमती फ्रंट में फंस गए।
पा रहे हो? आपकी सीबीआई है, आपकी ईडी है, आपकी इनकम टैक्स है,
यह दोनों
कैसे फंस गए?
आप ये
दोनों दोनों
जब वो शुरू हुआ था,
काम नहीं कर पा रहे तो भ्रष्टाचार बताते।
गोमती फ्रंट लीवर फंस गए, वरुणा पे फंस गए।
अरे आप, आप कुदाल लेके खोद रहे थे, ये
ये भ्रष्टाचार वहां भी किया, वहां फंस गए।
जब वो शुरू हुआ लखनऊ वासियों में एक उम्मीद जागी कि चलिए गोमती का उद्धार हुआ, सहायक नदी है
सरकार बनने के दिन से कुदाल लेके खोद रहे थे। अगर कहीं कोई भ्रष्टाचार है तो उजागर करो आप।
हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल।
ना, सहायक नदी है, अब हाल देखिए उसका, आपके कार्य डबल इंजन की सरकार है, अब हाल
हाल जबल नहीं,
डबल इंजन की सरकार उसको
देखिए बदबू आती है वहां से।
अरे सुन नेहा जी, आखिर में कौन था दोषी, कौन फंसा, कौन जेल जा रहा है?
900 मीटर नहीं बना पाई। गोमती नदी को निहार आप तो जानती होंगी, 900 मीटर नहीं बना पाई, 900 मीटर,
उसमें अखिलेश शिवपाल जी दोषी थे ना। जांच हुआ,
उन्होंने तो शुरू किया।
900 मीटर नहीं बना पाई।
जांच में दोषी पाए गए,
हाँ,
अरे आप अगर कहीं कोई भ्रष्टाचार हुआ है तो
जांच में दोषी पाए गए दोनों लोग।
आरोप
हिम्मत है तो उजागर करो आप।
वही वरुणा कॉरिडोर में हुआ,
देखिए ऐसा है, ये
आप झूठ क्यों बोल रहे हो?
वही गोमती में हुआ।
आरोप
आप में वो सामर्थ्य नहीं है कि आप
ये दोनों
प्रत्यारोप चलता रहेगा
बनवा पाए।
दोनों में ये
और एक ही थाली के चट्टे
आप सिर्फ झूठ
दोनों ये दोनों में
बट्टे।
झूठ बोल रहे हैं।
कैसे
संघ संघ के साथ जो आपने फोटो की जिक्र की, मैं वही बात कह रहा हूं कि चाहे ये हो चाहे ये हो, भैया पूरी कैबिनेट में जो गुंडों की भरमार है।
मनोज जी,
इनको इनको
माननीय गृह मंत्री कहते हैं दूरबीन, अरे दूरबीन बगल में घुमा लो प्रभु, आपके बगल में खड़े थे।
इन, इनको इनको अध्ययन ठीक से करना चाहिए।
आपको, आपको नहीं,
आपको जो पीड़ा है मैं समझ सकता हूं, लेकिन आपका जो अंडर करंट है वो अंडर ही फ्यूज भी हो जाएगा। बस आप पर ज्यादा बोलने के बजाय बस यही कहना चाहेंगे कि
ये तो एक ही
मैं,
आपको
धागे के कैसे हुए?
मैं देखिए, देखिए, देखिए,
आपका जो नारा यहाँ
ये
बिल्कुल
चलता है वो पंजाब में कुछ दूसरा दिखता है।
तो प्रमुख विपक्षी पार्टी है भाई,
तो
प्रमुख विपक्षी पार्टी
आपके
आप आप पे
होने,
तो नेता दूर दूर तक
आप पे
देखिए आज, आज जनता यही बात
कहीं नहीं दिख रहे।
आप पे टिप, आप पे टिप्पणी करना थोड़ा, आप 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 पर टिप्पणी करने में भी मुझे तरस आ रही है, आप पर टिप्पणी करने में भी मुझे तरस आ रही है।
कह रही है कि जो गरीबों को शिक्षा देने के संस्थान थे, प्राथमिक विद्यालय, जूनियर विद्यालय, नवासी से पहले वहां हर विद्यालय में आठ से दस टीचर हुआ करते थे। आज शिक्षा व्यवस्था चाहे ये
आइए, वही कांग्रेस
एक एक करके
हो वो हो, सबने
है जिसने देश
बोलिए ना,
बिगाड़ा है, सबने बिगाड़ा है शिक्षा व्यवस्था को।
को डुबोया है।
जहां निःशुल्क शिक्षा गरीब के बच्चे जाके लेते थे, वहां एक, एक प्रिंसिपल होता है।
आपने शिक्षा व्यवस्था को, आपने शिक्षा व्यवस्था को और दलितों पिछड़ों का, दलितों पिछड़ों का आपने अगर भला
सुन, एक, एक, एक
एक
किया होता सत्तर
प्रिंसिपल,
सेकेंड, एक एक करके।
सालों में तो आज सेंट्रल यूनिवर्सिटी में एक भी दलित और पिछड़े वर्ग
एक प्रिंसिपल।
मनोज जी बोलने दीजिए, दस सेकेंड।
का प्रोफेसर होता। तो आपने दलितों पिछड़ों का सबसे ज्यादा दोहन किया है और उसके बाद
आपको गिनती नहीं पता है, आप यही बीएचयू और विद्यापीठ जाके देखिए।
सारी गिनती आप वैभव जी लेकर आए हैं आज, सारे आंकड़े आप लेकर आए हैं, मैनिफेस्टो आपने एकदम दिमाग में चस्पा कर लिया है कि किसके मैनिफेस्टो में क्या खामियां निकालनी है, है ना।
ये भारतीय जनता पार्टी कर रही है। तो डॉक्टर लोहिया ठीक कहते थे कि कांग्रेस भी एक दक्षिणपंथी जो है, एक एक कपटी दक्षिणपंथी है, तो आपका भी चरित्र वही है जो संघ का चरित्र है। और संघ से, संघ पर हमला करने में आपकी, संघ पर हमला करने में आपको डर लगता है, लेकिन समाजवादियों को नहीं लगता।
नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं, हमने अपने मैनिफेस्टो की बात की। पच्चीस सौ रुपया क्विंटल किसान को मिलना चाहिए। जब छत्तीसगढ़ में मिल सकता है तो यूपी में योगी सरकार क्यों नहीं दे सकती?
तो जब तीन विधेयक पास हो रहे थे तब कहां थी आपकी पार्टी?
विधेयक कैसे पास हुए आपको नहीं पता है क्या?
शोर ही हो रहा था ना,
अरे शोर हो रहा था, जब सुनेंगे नहीं तो क्या होगा? पूरा इतिहास है सत्तर सालों का, आप सो रहे तो करते आ रहे थे, आज सत्ता में आ गए तो बीस, अरे बीस मिनट में तीन ठो कानून पास हो
तो तब, तब चर्चा हुई।
नेहा, दो तीन गंभीर सवाल है।
जाता है क्या? बीस मिनट में तीन कानून पास होता है, बिना चर्चा, बिना वोटिंग, जबरदस्ती ध्वनि मत से।
मैं
वहां कुछ तो रूल होगा।
तो स्पीकर
नेहा,
पिछले सेशन, अरे सुनिए, जो आपने दो मुद्दे बताए कि टेनी का भाई गृह राज्य मंत्री रहते हुए जांच को प्रभावित करेंगे, इसलिए मांग है।
है ना रूल देखने के लिए,
दूसरा मुद्दा जो सांसदों को बर्खास्त किया है, भारत की संसद में जो व्यवस्थाएं हैं वो ये है कि सभापति तत्काल निर्णय लेता है। यहां क्या हो रहा है? नहीं, पिछले सेशन में ये हुआ था, अब हम आपको बर्खास्त।
कम से कम स्पीकर पे तो विश्वास करना चाहिए वैभव जी, मतलब
ने, नेहा दो तीन, दो
स्पीकर,
संविधान,
तीन सवाल, दो तीन
स्पीकर,
संविधान यही कहता है।
गंभीर सवाल है
स्पीकर विपक्ष के लिए संरक्षक होता है, स्पीकर की जिम्मेदारी है संरक्षक बनने की।
जब आपके सरकार होती है तब, तब भी स्पीकर सही होता है, जब आपकी सरकार नहीं तो स्पीकर गलत, ये तो सही नहीं ना सर।
ऐसा है कि कौन सा ऐसा विधेयक कांग्रेस की सरकार में बिना बहस के पास हुआ है? आधार वोटर आईडी लिंक करने का 20 मिनट में विधेयक पास हो जाता है बिना चर्चा के।
हम्म, हम्म,
सेलेक्ट कमेटी की मांग की जाती है, स्टैंडिंग कमेटी की मांग की जाती है, क्यों नहीं भी स्पीकर मानते?
हम्म,
राज्यसभा में तो ये भैया तुरंत मान हो, मान, मांग मानी जानी चाहिए।
हम्म, अच्छा
स्थिति यह है 20 मिनट में विधेयक लोकसभा में भी हल्ला में पास करो, लोग कहेंगे कि नहीं चर्चा कराइए।
चलिए, वक्त हमें इतने की इजाजत देता है। आप तीनों का बहुत बहुत शुक्रिया इस मंच से जुड़ने के लिए और यहाँ तक आने के लिए।
जी। बहुत धन्यवाद।
और काशी की नगरी से अभी के लिए पंचायत आज तक में बस इतना ही।
बहुत बहुत धन्यवाद। जय विश्वनाथ।
देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए आज तक।